घर में लड्डू गोपाल रखते हैं तो कुछ नियम जान लेना चाहिए आपको कि लड्डू गोपाल को रखने के क्या-क्या नियम हैं। जिस भी घर में लड्डू गोपाल जी का प्रवेश हो जाता है वह घर स्वतः ही गोपाल जी का हो जाता है, मतलब वह घर गोपाल जी के नाम हो जाता है। आपके घर में लड्डू गोपाल जी है तो आप इस बात का विशेष ध्यान रखें। पहली बात, प्रथम तो यह बात मन में बैठाना बहुत आवश्यक है कि जिस भी घर में लड्डू गोपाल जी का प्रवेश हो जाता है वह घर स्वतः ही गोपाल जी का हो जाता है। इसीलिए मेरा घर का भाव मन से हमेशा के लिए निकाल देना चाहिए। अब वह लड्डू गोपाल जी का ही घर है। दूसरी बात, दूसरी बात यह है कि लड्डू गोपाल जी अब आपके परिवार के सदस्य हैं। सत्य तो यह है कि अब आपका परिवार लड्डू गोपाल जी का परिवार है। अतः लड्डू गोपाल जी को परिवार के एक सम्मानित सदस्य का स्थान प्रदान किया जाना चाहिए। तीसरी बात, परिवार के सदस्य की आवश्यकता के अनुसार ही लड्डू गोपाल जी की हर एक आवश्यकता का आपको विशेष ध्यान रखना है। चौथी बात, एक विशेष बात यह है कि लड्डू गोपाल जी की विशेष ताम झाम के नहीं बल्कि आपके प्रेम और आपके भाव के भूखे हैं। अतः उनको जितना प्रेम जितना भाव अर्पित किया जा सकता है उतना करने की कोशिश करें। पांचवी बात, प्रतिदिन लड्डू गोपाल जी को स्नान अवश्य कराएं, किंतु स्नान कराने के लिए इस बात का विशेष ध्यान रखें कि जिस प्रकार घर का कोई सदस्य सर्दी में गर्म पानी व गर्मी में ठंडे पानी से स्नान करता है, उसी प्रकार से लड्डू गोपाल जी के स्नान के लिए भी मौसम के अनुसार पानी का चयन करें। स्नान के बाद प्रतिदिन धुले स्वच्छ वस्त्र पहनाएं। छठी बात, जिस प्रकार आपको भूख लगती है उसी प्रकार लड्डू गोपाल जी को भी भूख लगती है। उनके भोजन का ध्यान रखें। भोजन के अतिरिक्त सुबह के नाश्ते का ध्यान रखें और शाम के नाश्ते आदि का विशेष ध्यान रखें। सातवीं बात, घर में कोई भी खाने की वस्तु आए, लड्डू गोपाल जी को उसमें से पहला हिस्सा अवश्य देना चाहिए या आपको लड्डू गोपाल जी के पास उस वस्तु में से कुछ हिस्सा लड्डू गोपाल जी के पास रखना चाहिए। आठवीं बात, प्रत्येक मौसम के अनुसार लड्डू गोपाल जी के लिए सर्दी गर्मी से बचाव का प्रबंध करना चाहिए। मौसम के अनुसार ही उनके वस्त्र पहनाने चाहिए। लड्डू गोपाल जी को गर्मी में गर्मी के वस्त्र पहनाने चाहिए, सर्दी में सर्दी के वस्त्र पहनाने चाहिए और सोते टाइम भी उनके लिए जैसे हम रजाई का इस्तेमाल करते हैं गर्म, उसी तरह से लड्डू गोपाल जी का भी ध्यान रखें। नौवीं बात, लड्डू गोपाल जी को खिलाने Laddu Gopal जी को खिलौने बहुत प्रिय हैं, उनके लिए खिलौने अवश्य लेकर आएं और उनके साथ कुछ टाइम बिताएं, उनके साथ खेलें, उनके साथ घूमें, उनसे बातें करें। दसवीं बात, समय समय पर लड्डू गोपाल जी के को बाहर घुमाने भी अवश्य ले जाएं। जैसे आपके घर में अगर पार्क है तो पार्क में ले जाएं, छत है तो छत पर ले जाएं और लड्डू गोपाल जी को अपने घर के आसपास की जगह दिखाएं। छत से भी दिखा सकते हैं। ग्यारहवीं बात, लड्डू गोपाल जी से कोई ना कोई नाश्ता अवश्य कायम करें। लड्डू गोपाल जी से कोई ना कोई रिश्ता अवश्य कायम करें, चाहे वह भाई, पुत्र, मित्र, गुरु आदि कोई भी क्यों ना हो। जो भी रिश्ता लड्डू गोपाल जी से बनाएं उसको प्रेम और निष्ठा से निभाएं। बारहवीं बात, अपने लड्डू गोपाल जी को कोई प्यारा सा नाम दें जिससे आप हमेशा उसी नाम से लड्डू गोपाल जी को बुलाएं। तेरहवीं बात, लड्डू गोपाल जी से प्रेम पूर्वक बातें करें, उनके साथ खेलें। जिस प्रकार घर के सदस्यों को भोजन कराते हैं उसी प्रकार उनको भी प्रेम से भोजन कराएं। पहले लड्डू गोपाल को भोजन कराएं, उसके बाद स्वयं भोजन करें। चौदहवीं बात, प्रतिदिन रात्रि में लड्डू गोपाल जी को शयन अवश्य करवाएं। जिस प्रकार एक छोटे बालक को प्रेम से सुलाते हैं उसी प्रकार से उनको भी सुलाएं, थपथपाएं, लोरी सुनाएं। पंद्रहवीं बात, प्रतिदिन प्रातः प्रेम पूर्वक पुकार कर उनको जगाना चाहिए। लड्डू गोपाल जी को आपको प्रतिदिन प्यार से पुकार कर जैसे हम बच्चों को जगाते हैं उसी प्रकार लड्डू गोपाल जी को भी जगाना चाहिए। सोलहवीं बात, किसी भी घर में प्रवेश के साथ ही लड्डू गोपाल जी में प्राण प्रतिष्ठा हो जाती है, इसीलिए उनको मात्र प्रतिमा ना समझकर घर के एक सदस्य के रूप में ही उनके साथ व्यवहार करें। सत्रहवीं बात, यूं तो प्रत्येक जन्माष्टमी पर लड्डू गोपाल जी की पूजा धूमधाम से होती है, किंतु यदि आपको वह तिथि पता है जिस दिन लड्डू गोपाल जी ने आपके घर में प्रवेश किया है तो उस तिथि को लड्डू गोपाल जी के जन्मदिन के रूप में आप प्रतिवर्ष मना सकते हैं। बच्चों को घर बुलाकर उनके साथ लड्डू जी का जन्मदिन मनाएं और बच्चों को खिलौने वितरित करें। यूं तो और भी बहुत से कार्य हैं जो भक्त अपनी श्रद्धा के अनुसार कर सकते हैं, किंतु यदि इन बातों पर ध्यान दिया जाए तो लड्डू गोपाल जी आपको सरलता से ही प्रसन्न किए जा सकते हैं और लड्डू गोपाल जी इन चीज़ों से प्रसन्न हो जाते हैं। जय लड्डू गोपाल की।